दिल्ली के रामलीला मैदान में आज विपक्षी इंडिया ब्लॉक एक बड़ा शक्ति प्रदर्शन कर रहा है। Congress ने कहा है कि लोकतंत्र बचाओ रैली का उद्देश्य किसी व्यक्ति की रक्षा करना नहीं, बल्कि संविधान और लोकतंत्र को बचाना है। विपक्ष की लोकतंत्र बचाओ रैली में मल्लिकार्जुन खड़गे और Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi सहित कई वरिष्ठ नेता संबोधित करेंगे। वह INDIA की रैली पर BJP ने बड़ा हमला बोला है। BJP प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने कहा है कि सारे भ्रष्ट लोग एक साथ आ रहे हैं।
दिल्ली में आज भारत की राजनीति का एक बहुत विचित्र और विस्मयकारी दृश्य दिखने जा रहा है, क्योंकि वो लोग जो भ्रष्टाचार के विरुद्ध जिन पार्टियों को चोर और बेईमान की संज्ञा देकर सत्ता में आए थे, आज उन्हीं के हम सफर और हमराज होते चले जा रहे हैं। आज यह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत की राजनीति में पहली बार उस राज्य में रैली हो रही है जहां का मुख्यमंत्री हिरासत से सरकार चला रहा है और साथ देने वाले कौन-कौन लोग हैं, वो पार्टियां हैं जिन पार्टियों के नेताओं का रिकॉर्ड कितना अद्भुत है।
तो रामलीला मैदान की रैली को लेकर BJP और विपक्ष आमने सामने हैं। केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी से सवाल का जवाब आप नेता और सुरेश भारद्वाज ने दिया।
ये अलायंस है जिसको आपने इंडी अलायंस बोला, मेरे कुछ जब हम लोग अपने आप में बात करते हैं, हम इनको किसी और रूप में डिस्क्राइब करते हैं। ये लोग कौन हैं? ये वही लोग हैं जो Kejriwal जी जिनके खिलाफ लड़ रहे थे। अब ये क्या सम्मेलन होगा वहां पे कि Kejriwal जी जो इस समय ईडी की कस्टडी में है उनको छोड़ा जाए?
देखिए, इस रामलीला मैदान के अंदर देश के सभी बड़े-बड़े आंदोलन हुए। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ भी किसानों ने अगर आवाज उठाई तो यहीं इसी मैदान पर उठाई। भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ ट्रेड यूनियंस ने अगर आवाज उठाई है तो भी वो इसी रामलीला मैदान के अंदर उठाई है। हरदीप पुरी जी नए आए हैं राजनीति के अंदर, उनको आइडिया नहीं है, पहले बाबू थे तो उनको पता नहीं है कि इस रामलीला मैदान का कितना बड़ा इतिहास है।